मुख्य मंती नायب सिंग सेनी ने कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के गठवंधन पर बोले कि दोनों भरष्ट अचार के दलदल में फचे हुए हैं हर्याना की जनता ने तै कर लिया है की कॉंग्रेस चाहे एक गठवंधन करे चाहे दस गठवंधन करे कॉंग्रेस का सुफडा साफ होने वाला है आगे कहा कि वे लोगों को बरगला कर अपना उल्लू सिधा कर रहे हैं लेकिन लोग समझ चुके हैं कि इनके नित्रितों में विकास नहीं हो सकता विनास होगा यह लोग किसी का भाला नहीं कर सकते ना प्रदेश का और ना ही प्रदेश की जनता का यह लोग सिर्फ अपना ही भला कर सकते हैं देखिए दुन्नों दलों के अंदर भै है दुन्नों ब्रहस्टाचार की दलदल में फशे हुए हर्याना की जनता ने तै कर लिया है जाहे कॉंग्रस एक गठ बंदन करे जाहे कॉंग्रस दस गठ बंदन करे कॉंग्रस का सुपड़ा साफ होने वाला है हर्याना में भारतिय जनता पार्टी की सरकार तीसरे बार बड़े मैंडेट के साथ बन रही है आज मैं सुवह से लाडवा की सरदारी के बीच में उनका आशिरवाद लेने के लिए लगातार कारकर्मों में हूँ लोगों का भरपूर आशिरवाद और शहयोग उनका मिल रहा है और लोगों ने एक संकल्प लिया है कि लाडवा तो हम जताएंगे परन्तु लाडवे से नियरेस जितने भी जिले होंगे सब जिलों के अंदर कमल के फूल का हम खेती करने का काम करेंगे कमल का फूल खिलाने का काम करेंगे ये वी संकल्प हमारे लाडवा के लोगों ने लिया है मुझे खुसी है कि जो आशिरवाद जो प्यार दिया है उससे मैं अभी भूत हूं आमादमीं पार्टी और कॉंग्रस का जो समझोत्तों होने जा रहा है कैसी चुनोती मानते हैं नहीं देखिए मैंने कहा है कि दोनों भरस्टाचार की दल्दल में फसे हुए हैं